अगली बार नहीं बैठेंगे।
नहीं बैठूंगा, कभी नहीं बैठूंगा।
मीडू मैं भी नहीं बैठने वाला हूँ अब बस इसमें।
नहीं, बहुत घटिया सर्विस, बहुत घटिया सर्विस चार्टर्ड बस।
हाँ
मतलब अगर पब्लिक अगर साथ दे और इसका पूरा विरोध किया जाए तो अगले 2 महीने के अंदर टोटल चार्टर्ड बस का विरोध कर दिया जाए, बंद कर देना चाहिए इसमें यात्रा करना।
हाँ ओके दोस्तों, सो आज ये व्लॉग बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड था, हमने प्लान नहीं किया था इसको बनाने का, बट एक ऐसा इंसिडेंट हमारे साथ में आज हुआ है जो कि हमको लगता है कि आप लोगों के साथ में शेयर करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और जैसा कि आप हमारे मेजर व्यूअर्स जो है वो indore और आसपास के एरियाज़ के हैं और सभी लोग जो चार्टर्ड सर्विसेज जो चलती हैं मेजरली indore से ऑपरेट होती हैं आसपास की सिटीज़ के लिए, तो ज़्यादातर लोग आप में से उसको यूज़ कर रहे होंगे, ठीक है। सो पर customer service की अगर हम बात करें तो customer service क्या यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है इनकी तरफ से, ये हम आपको आज इसका खुलासा हम आपको आज सामने करने वाले हैं। भाई साहब बस ख़राब हो चुकी है, 2 घंटा हो गया हमको खड़े हुए। रतलाम से indore की तरफ हम ट्रैवल कर रहे थे, 1 बजे से हमने अपना जर्नी स्टार्ट किया था। 1:25 के आसपास बस जो है वो ख़राब हो गई। 25 किलोमीटर दूर है रतलाम से, ठीक है, और रतलाम से indore की तरफ अपन जा रहे थे। और उसके बाद में क्या हुआ कि अब जो है लगभग 1.5 से 2 घंटा हो चुका है, इनका जो मैकेनिक है वो अभी तक यहाँ पे आया नहीं है। जब से स्टार्टिंग से कॉल लगा रहे हैं, जिस जिस डिस्टेंस को हमको ट्रैवल करने के लिए 25 मिनट लगा इनके डेस्टिनेशन से यहाँ तक जहाँ पे हम खड़े हुए हैं बीच रोड पे, दूर दूर तक कुछ भी नहीं है, है ना, उसको इनके मैकेनिक को ट्रैवल करने में अब तक 2 घंटा लग चुका है। अभी तक भी कोई भी पता नहीं है हमको क्या है क्या नहीं है, है ना। और काफ़ी सारे पैसेंजर्स यहाँ पे परेशान हो रहे हैं, बूढ़े लोग भी हैं, कई सारे वृद्ध हैं हमारे साथ में, किसी को कहीं इमरजेंसी में जाना था, ठीक है, फ़ोन किया जा रहा है पर कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, बस हम आ रहे हैं हम आ रहे हैं ऐसा करके। तो 1 बजे से लगभग अभी 3:30 बजने वाला हो गया भाई साहब। तो ये सर्विसेज है हमारी। अगर हम बात करें पर्सनली तो हम मतलब इसी से ही ट्रैवल करना प्रेफर करते थे आज तक, बट आज के बाद हम नहीं प्रेफर करने वाले हैं इसको। और बस this is the reality. 5-1 साल पहले कभी इनकी सर्विसेज अच्छी हुआ करती थी, बसेज अच्छी हुआ करती थी, पर हम समझते हैं कि व्हीकल है ख़राब हो सकता है कहीं पर भी, पर ख़राब होने के बाद में जो उसके पीछे जो रिस्पॉन्स जितना जल्दी मिलना चाहिए उतना क्विकली नहीं मिला। काफ़ी लोग यहाँ पे परेशान हो रहे हैं हमारे साथ। सर दिख रही है आपको, धूप पड़ रही है, बीच सड़क पे खड़े हुए हैं, लगभग 2 घंटा हो चुका है, कोई हेल्प नहीं है कहीं से भी, ठीक है। तो आप और भी आपको दिखाते हैं, हमारे साथ में पैसेंजर्स हैं हमारे कई सारे, ठीक है। भैया आप इसमें पैसेंजर हैं, है ना?
हाँ, चार्टर्ड में
कितना घंटा हो गया भैया खड़े हुए?
1.5 घंटे से ऊपर हो गया, ऊपर हो गया है।
1.5 घंटे से ऊपर हो गया, कोई सपोर्ट नहीं है कहीं से भी।
नहीं हुआ। 1:20 को बस बंद हुई थी, 2:20 होने वाला है, 3:20, 3:20 होने वाला है,
हाँ, 2:20 3:20 के आसपास ये हो गया है ना।
2 घंटे होने वाले हैं।
और ये टाइम आपका indore पहुंचने का था, है ना? ठीक है ठीक है, भैया भी हमारे साथ में है। सो बस ये हम आपके साथ में है।
खड़ी हो साइड में।
आप देखो, ये देखो अंदर आपको जो बोल रहे थे, देखिए अंदर जो है वृद्ध सभी लोग बैठे हुए हैं। So this how they are operating, ठीक है ना। सो मतलब केवल क्लेम करना कि we are the best, मतलब ऐसा नहीं होता है कि आप बेस्ट हो, ठीक है। सर्विसेज भी आपको उस तरीके की देने लगी, पैसा आप सबसे ज़्यादा क्लेम कर रहे हो, but services this how you are operating.
नहीं बैठूंगा मैं चार्टर्ड नहीं बैठूंगा कभी नहीं बैठूंगा।
अगली बार नहीं बैठेंगे, मी मैं भी नहीं बैठने वाला हूँ अब बसेस में।
नहीं, बिल्कुल बहुत घटिया सर्विस, बहुत घटिया सर्विस चार्टर्ड बस।
हाँ
मतलब अगर पब्लिक अगर साथ दे और इसका पूरा विरोध किया जाए तो अगले 2 महीने के अंदर टोटल चार्टर्ड बस का विरोध कर दिया जाए, बंद कर देना चाहिए इसमें यात्रा करना।
हाँ सर, कितना टाइम हो गया आपको यहाँ पे खड़े हुए?
यहाँ 2 घंटे से ज़्यादा समय हो गया है, बहुत परेशान हो रहे हैं।
परेशान कितना हुए आप सर? हाँ,
indore मेरा कोई रिलेटिव ICU में एडमिट है, वहाँ उनके पास पहुँचना है। यहाँ मदर मेरी हार्ट पेशेंट है, उनको लेके बैठा हुआ हूँ।
और जो रतलाम से जहाँ से हेल्प आना था वो
मुश्किल से 25 किलोमीटर का डिस्टेंस है रतलाम के हेड ऑफिस से इनका, और 25 किलोमीटर आने में 2 घंटे भी हो गए तब भी नहीं पहुंचा है अभी व्यक्ति।
हाँ ठीक है, ठीक है,
indore ऑफिस में फोन लगाया जा रहा तो वहां से कह रहे हैं कि 25 किलोमीटर दूरी तय करने में 45 मिनट कम से कम लगते हैं,
तो
और जबकि 25 किलोमीटर की दूरी तय करने में 25 मिनट से ज़्यादा का समय नहीं लगता। 4 लेन है, गांव खेड़े का कच्चा रोड नहीं है कि वहां पे आपको कह दोगे कि 2 घंटे लगेंगे 25 किलोमीटर चलने में।
एग्जैक्टली, ठीक है। सो ओके, बस यही शेयर करना चाहते थे आपके साथ में, तो बाकी आपके ऊपर है आगे क्या करना है क्या नहीं करना। Thank you.